नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। भविष्यवाणी ये खास प्रोग्राम जिसमें हर एपिसोड के साथ आपका सप्ताह कैसा बीतेगा इसको लेकर हम आपकी राशि अनुसार सारी चीज़ें बताते हैं। और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण, मेरे साथ नोएडा स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा जी। वो आपको बताएंगे कि इस बार आपका सप्ताह कैसा बीतेगा, आपको क्या-क्या उपाय करने होंगे। पंडित जी, बहुत स्वागत है आपका इस खास कार्यक्रम में।
ओम नमः शिवाय। आत्मा त्वं गिरजामते सहचरा प्राणः शरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधि स्थिति संचारः पदयो प्रदक्षिण विधे स्तोत्राणि सर्वागिरो यत्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं शंभोस्तवाराधनम्।
तो पंडित जी हमारे साथ मौजूद हैं, चलिए शुरू करते हैं। राशि अनुसार आपका सप्ताह कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की।
मेष राशि। मेष राशि के जातकों को इस सप्ताह घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। व्यवसाय में उन्नति के योग हैं, लेकिन फिजूल खर्ची भी अधिक रहेगी। देव दर्शन अथवा तीर्थाटन की भी संभावना है। आपके भाग्य का सितारा काफी बुलंद रहेगा।
पंडित जी, इनके लिए क्या खास उपाय रहेगा?
इनके लिए उपाय है, ये अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक नित्य प्रति लगाएं।
अगली राशि वृषभ राशि है। वृषभ राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी हमें बताएंगे।
वृषभ राशि वालों को इस सप्ताह आपका प्रभाव, करिश्मा और सर्जनात्मक प्रवृत्तियां आपकी शिखर पर होंगी। शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों की पढ़ाई में रुचि बढ़ेगी, प्रेम संबंध मजबूत होंगे, व्यापार में लाभ एवं उन्नति के अवसर के योग प्राप्त होंगे। आप अभी जीत के पथ पर हैं।
और इन्हें क्या उपाय करना चाहिए पंडित जी?
इनके लिए उपाय है, मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में हनुमान जी पर चोला चढ़ाएं।
और अगली राशि मिथुन राशि है। मिथुन राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा, उन्हें क्या-क्या उपाय करने चाहिए पंडित जी बताएंगे।
मिथुन राशि के जातकों को यह सप्ताह साझा कार्य आपके अनुकूल रहेंगे। नौकरी पेशा वाले लोगों के जीवन में तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। वर्तमान में आप जो भी कर रहे हैं और जो भी संपर्क बना रहे हैं वो भविष्य में आपके लिए लाभदायक साबित होंगे। अपने जीवन साथी की सेहत का विशेष ध्यान रखें, उसे आपकी जरूरत पड़ सकती है।
और इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी?
बुधवार को सात जिंदा मछली बहते हुए पानी में छोड़ें।
अगली राशि कर्क राशि है। कर्क राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा रहेगा?
कर्क राशि के जो जातक हैं उनको घूमने फिरने जाने से पहले घर की सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम करने चाहिए। आपके घर चोरी होने की आशंका है। परिवार में किसी से वाद विवाद भी हो सकता है। और एक चीज का विशेष ध्यान रखें, आप प्यार के इजहार में जल्दबाजी ना करें। हो सकता है कि जिन भावनाओं को आप प्यार समझ रहे हों वो मात्र आकर्षण हो। आपकी आर्थिक स्थिति संतोषजनक रहेगी।
और इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी?
इनके लिए खास उपाय है तीन बिलपत्र भगवान शिव पर चढ़ाएं।
अगली राशि सिंह राशि है। ये सप्ताह सिंह राशि के जातकों के लिए कैसा रहने का?
सिंह राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह आपका ध्यान और व्यवहारिक और प्रतिष्ठित लक्ष्यों पर रहेगा। आपको भावुक होना अच्छा है, लेकिन अधिक भावुकता से बचें। मध्य सप्ताह में रोमांटिक और प्यार से भरा समय बीतेगा। रविवार का दिन पारिवारिक सुरक्षा और चिंताओं में व्यतीत होगा।
और इनके लिए क्या खास मंत्र है पंडित जी?
जी, इनके लिए खास मंत्र है ओम नमः शिवाय, पंचाक्षर शिव मंत्र का जप करें।
अगली राशि कन्या राशि है। कन्या राशि के जातक अपना सप्ताह कैसा बिताने वाले हैं पंडित जी?
कन्या राशि के जो जातक हैं उन्हें एक सौम्य और ज्ञान भरा सप्ताह बीतेगा। व्यापार में नई कामयाबी और तरक्की मिलेगी। रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे। ध्यान रखें कि इस समय आगे बढ़ने के लिए आपको पुरानी चीजों और आदतों को छोड़ना ही होगा। उच्च अधिकारी आपकी योग्यता या प्रतिभा का परीक्षण भी कर सकते हैं।
और इनके लिए क्या खास मंत्र रहेगा?
इनके लिए खास मंत्र है ओम विष्णवे नमः। इस मंत्र का जप करें और नशीली प्रवृत्तियों से दूर रहें।
अगली राशि तुला राशि है। तुला राशि को के लिए ये कैसा सप्ताह रहेगा?
तुला राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह अनुसंधान से जुड़े कार्य इस सप्ताह के मुख्य पहलू हैं। शुक्रवार और शनिवार को महत्वाकांक्षी बने। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। नई खरीदारी के लिए भी समय आपके अनुकूल है। नए लाभकारी संबंध भी बनेंगे और आरामदायक तरीके से आप काम करें।
और इनके लिए क्या खास मंत्र पंडित जी?
इनके लिए खास मंत्र है त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम मा उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय महामृतात महामृत्युंजय मंत्र का यथाशक्ति जप करें।
अगली राशि वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी हमें बताएंगे।
वृश्चिक राशि के जो जातक हैं, इस सप्ताह के दौरान आपका व्यवहार अधिक आक्रामक रहेगा। वैवाहिक जीवन में कुछ खट्टा कुछ मीठा भी रहेगा। विद्यार्थी वर्ग को बेहद मेहनत करने की जरूरत है। गुरुवार को रिश्ते, अवसर और विरोध एक साथ आपके जीवन में प्रवेश कर सकते। आप अपने आप को आत्मसंयत रखें।
और इस चीज से बचने के लिए इन्हें क्या करना चाहिए?
जी, इस चीज से बचने के लिए इन्हें राहु मंत्र का 21 बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः। इस मंत्र का 21 बार जप प्रातःकाल करें।
अगली राशि धनु राशि है। धनु राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी हमें बताएंगे।
धनु राशि के जो जातक हैं वो इस सप्ताह रचनात्मक क्षेत्र में आपको विशेष सुर्खियां मिलेंगी। आप काफी आराम भी महसूस करेंगे और अपने कार्य क्षेत्र में प्रगति से संतुष्ट रहेंगे। अपने स्वास्थ्य का पूरा ख्याल रखें। पारिवारिक वातावरण आपका सुखद होगा।
और इनके लिए क्या खास उपाय रहेगा पंडित जी?
इनके लिए खास उपाय है पीपल के पेड़ पर नित्य प्रति जल चढ़ाएं।
अगली राशि मकर राशि है। मकर राशि के जातकों के लिए सप्ताह उनके अनुकूल रहेगा या विपरीत रहेगा पंडित जी हमें बताएंगे।
मकर राशि के जातकों के लिए नई खरीदारी के लिए भी समय अनुकूल है। नए लाभकारी संबंध भी बनेंगे। आरामदायक तरीके से आप काम करें। पढ़ाई के लिहाज से समय बहुत बढ़िया है। शिक्षा में आने वाली बाधाएं दूर होंगी और नतीजे आपके पक्ष में रहेंगे।
और इनके लिए क्या खास मंत्र रहेगा पंडित जी?
इनके लिए खास मंत्र है ओम श्राम श्रीम श्रोम सह केतवे नमः। इस मंत्र का 11 बार उठकर जाप करें।
अगली राशि कुंभ राशि है। कुंभ राशि के जातकों के लिए सप्ताह कितना अच्छा रहने वाला है ये पंडित जी हमें बताएंगे।
कुंभ राशि के जो जातक हैं इनके इस सप्ताह में बने बनाए काम रुक जाएंगे। काम बनते बनते एकदम रुक जाएंगे। जायदाद के लिए मामले में लिए गए फैसले आपको नुकसान दे सकते हैं। हालांकि आपकी आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। घरेलू जीवन में मन मुटाव रहेगा। मानसिक तनाव के कारण आपको सिर दर्द रह सकता है। आप वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। वाहन दुर्घटना के योग आपके प्रबल हैं।
इससे बचने के लिए इनके लिए क्या खास मंत्र रह सकता है पंडित जी?
घर से निकलते समय सबसे पहले सिंदूर का टीका लगाएं। ओम हनुमतये नमः इस मंत्र का उच्चारण करने के बाद घर से निकले।
और हमारी अगली और आखिरी राशि मीन राशि है। मीन राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी बताएंगे।
मीन राशि के जो जातक हैं उनको अपनी वाणी पर संयम अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि किसी भी नए रिश्ते की शुरुआत के लिए दिन अच्छा नहीं है। नौकरी में इच्छित पदोन्नति की संभावना है। बचत में वृद्धि होगी, स्वयं का प्रभाव भी बढ़ेगा, अनुभवों का लाभ भी मिलेगा।
और इनके लिए क्या खास मंत्र रहेगा पंडित जी?
जी, इनके लिए खास मंत्र है मार्गेषु माम रक्षतु नीलकंठा मृत्युंजयो रक्षतु सर्वकालम। इस मंत्र को बोलकर घर से बाहर निकले।
तो उम्मीद है इन मंत्रों से और इन उपायों से आपको बेहद लाभ पहुंचेगा। आज के लिए बस इतना ही। अगले सप्ताह फिर लौटेंगे भविष्यवाणी के खास एपिसोड के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
रोगानशेषानपहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान् सकलानभीष्टान् त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रितां हाश्रयतां प्रियांति। भगवती देवी सबकी रक्षा करें, सबको रोग से मुक्त करें, यही कामना के साथ। ओम नमः शिवाय। नमस्कार।